यार ये shirt, आहा क्या बात है, फाइनली शॉपिंग कर ही ली मैंने। Shirt यार, Shirt तो ब्लू कलर, वाह ब्लू कलर तो मेरा one of the favourite colour है एंड क्या बात है। बट ये Shirt यार मतलब काफ़ी कॉस्टली है, काफ़ी खर्चा हो गया भाई Shirt पे। एंड, uh, अगर मैं बात करूं यार मम्मी मारेगी तो नहीं मेरे को, तो देखना पड़ेगा क्या करते हैं क्या करते हैं। अरे हाय बच्चा लोग, कैसे तुम लोग, क्या हाल चाल तुम सबके? अच्छा अभी तुम सोच रहे हो कि सर ये Shirt लेके कहाँ घूम रहे हो, आप क्या कर रहे हो ये Shirt के साथ? वो क्या है ना बच्चे, एक्चुअली आजकल मेरा थोड़ा शॉपिंग शॉपिंग का मन किया तो मैंने कहा थोड़ा यार शॉपिंग वॉपिंग कर क्या आ जाते हैं, थोड़ा शॉपिंग कर लेते हैं। एंड, uh, <clears throat> finally मैंने एक Shirt बाय की अपने लिए, ठीक है। अब इस Shirt की कहानी अपने आप में बड़ी अमेजिंग है। तो मैंने जब ये Shirt खरीद रहा था तब मैंने पहली बार तो सोचा कि यार मस्त इस Shirt को पहन के मैं घूमूंगा, मजे करूंगा। और उसके बाद फिर मेरे को लगा कि इस Shirt के थ्रू मैं आपसे कुछ बातचीत भी कर सकता हूं, है ना। यानी अगर ये Shirt मेरे पास है तो Shirt के थ्रू मैं आपसे कुछ डिस्कस कर सकता हूं, एज यूजुअल आपसे मजेदार बातें कर सकता हूं। तो एक काम करता हूं, इस Shirt को जो मैं पहनूंगा तब तो पहन लूंगा, तो Shirt को रख दिया थोड़ा साइड में और आपके साथ मैं वापस आ जाता हूं। कहां पे भाई? आपके अपने अमेजिंग वाले प्लेटफॉर्म यानी pw पे मैं हूं आपके साथ और हम कर चुके हैं एक और नई वाली मुलाकात। तो बच्चों आज मेरे पास एक कहानी है जो आपको बताएगी Shirt के बारे में। Shirt की अपनी एक कहानी है, यानी उसके कपड़े के बनने से लेकर के, एक Shirt मैन्युफैक्चर होने से लेकर के, उस पर टैग लगने से लेकर के उसको सेल होने तक, राइट। तो चलिए यार क्या करते हैं, जल्दी से इस कहानी को पढ़ लेते हैं भाई। हम बात करेंगे कॉटन फार्मर की कुरनूल के अंदर, हम साथ ही साथ बच्चों बात करेंगे क्लॉथ मार्केट ऑफ इरोड की, गारमेंट एक्सपोर्ट फैक्ट्री की दिल्ली में और मार्केट एंड इक्वालिटी की, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं बच्चे, शुरुआत करते हैं हम लोग एक बहुत जबरदस्त हार्ड वर्किंग सपना से। तो सपना की ये कहानी है जो कि कॉटन फार्मर है कुरनूल के अंदर, right. So let's let's see कि भैया सपना के पास बताने के लिए क्या है। तो देखिए सपना एक स्मॉल फार्मर है कुरनूल आंध्र प्रदेश में एंड अपने छोटे से पीस ऑफ लैंड में वो कॉटन ग्रो करती हैं। कॉटन बच्चे अगर आपको पता हो तो ब्लैक सॉइल के अंदर बड़ा अच्छा ग्रो करता है ना, और साथ ही साथ कॉटन जो है बहुत सारी चीजों को बनाने में भी काम आता है। तो है बात ऐसी कि जो बॉल्स हैं कॉटन प्लांट के अभी वो राइप हो चुके हैं और बर्स्ट होने के लिए, ऐसे फूटने के लिए रेडी हैं। तो कॉटन बॉल्स जब फूटते हैं ना तो कई बार ऐसे उसके कॉटन के जो फाइबर्स हैं, रेशे हैं, वो हवा में ऐसे उड़ते रहते हैं ना, कई बार ऐसे उड़ते हैं। तो बच्चे जो कॉटन बॉल्स हैं ना धीरे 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 करके बर्स्ट होते हैं, उसके बाद आपको ये देखने को मिलते हैं हवा के अंदर मस्त एकदम घूमते हुए। तो it takes time, right. सपना जो है अभी she is busy being cotton balls that carry the cotton in them एक बात एक साथ बर्स्ट नहीं होते, but it takes several days for them to burst. Now एक बार जब कॉटन कलेक्ट कर लिया जाता है, instead of selling it in the Kurnool market, Swapna क्या करती है अपने हस्बैंड के साथ इसको एक लोकल ट्रेडर के पास लेकर के जाती है, ठीक है। Instead of selling the cotton in the Kurnool का मार्केट, एक लोकल ट्रेडर के पास लेकर के जाती है।
अब जब क्रॉपिंग सीजन स्टार्ट हुआ था तो सपना ने ढाई हजार रुपए ट्रेडर से उधार लिए थे एक बहुत हाई इंटरेस्ट रेट पे, सीड्स खरीदने के लिए, फर्टिलाइजर्स खरीदने के लिए, पेस्टिसाइड्स खरीदने के लिए, ताकि वो अपनी जमीन पे कल्टीवेशन कर सके, ठीक है। अब लोकल ट्रेडर ने बोला सपना से कि एक और कंडीशन है, he made her promise to sell the cotton only to him. तो बहुत सिंपल सी बात है, लोकल ट्रेडर ने क्या किया, ढाई हजार रुपए काफी हाई इंटरेस्ट रेट पे सपना को दे दिए कि भाई ले जाओ अपनी एग्रीकल्चर नीड्स को पूरा करो, लेकिन जब एग्रीकल्चर हो जाएगा, जब कॉटन हार्वेस्ट हो जाएगा, तो तुम ला करके सिर्फ और सिर्फ मेरे को ही बेचोगी और किसी को नहीं बेचोगी। तो यही कंडीशन है, ठीक है। अभी क्या है कि कल्टीवेशन ऑफ जो कॉटन है बच्चे, that requires very high inputs, fertilizers, pesticides वगैरह चाहिए होते हैं। तो एज अ रिजल्ट फार्मर को काफी ज्यादा खर्चा लगता है इन सब चीजों को मैनेज करने में, है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर ट्रेडर्स की बात करते हैं तो ट्रेडर की एक दुकान पे क्या होता है, इसके दो लोग हैं, वो कॉटन को वेट कर रहे हैं, पंद्रह सौ रुपए पर क्विंटल, एक क्विंटल कितना है बच्चे, अप्रोक्सीमेटली हंड्रेड केजीज, राइट। तो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज पर क्विंटल की अगर हम बात करते हैं तो इस प्राइस पे कॉटन को मतलब कहीं ना कहीं कलेक्ट करके सेल आउट किया जा रहा है, right. The cotton which is six thousand, the trader deducts three thousand for repayment of loan and interest and pays Sapna three thousand, right. तो जितना कॉटन जो है अभी सपना बेचने के लिए लेके आई है, तो क्या किया गया है भाई कि कॉटन अभी ट्रेडर के दुकान पे दे दिया सपना ने, और उसके दो आदमी जो है वो <coughs> सॉरी बच्चों, तो उसके जो दो आदमी हैं वो वहां पे क्या कर रहे हैं बच्चे, कॉटन को बहुत अच्छे तरीके से वेट कर रहे हैं, उसका वेट निकाल रहे हैं, उसका वजन कर रहे हैं। पंद्रह सौ रुपए पर क्विंटल दिए जा रहे हैं कॉटन के, यानी सौ किलो के आसपास के लिए बच्चे पंद्रह सौ रुपए दिए जा रहे हैं। तो करीब चार क्विंटल कॉटन के सौ छह हजार रुपए होते हैं, ठीक है। तो चार क्विंटल कॉटन के छह हजार रुपए, सिंपल सी बात है, फिफ्टीन इंटू फोर सिक्सटी, छह हजार रुपए। अब छह हजार रुपए में से तीन हजार रुपए तो ट्रेडर काट लेता है जो उसने लोन दिया था और जो इंटरेस्ट रेट है, ठीक है। और बाकी जो तीन हजार बचते हैं वो किसको मिलते हैं, सपना को। अब सपना कहती है कि सिर्फ तीन हजार रुपए, तो ट्रेडर ने कहा कि कॉटन सस्ता है भाई, बहुत सारा कॉटन मार्केट में अवेलेबल है, कॉटन का दाम बहुत ज्यादा नहीं है, ठीक है। सपना ने कहा बट मैंने इतनी मेहनत की है चार महीने के लिए इस कॉटन को ग्रो करने के लिए, आप देख सकते हो कि कितना फाइन कॉटन, कितना हाई क्वालिटी कॉटन है, राइट। तो मुझे लगा था कि इस बार तो थोड़े बेहतर पैसे मिलेंगे, लेकिन इस बार भी तीन हजार रुपये, तीन हजार रुपये तो बहुत कम है, इतने में क्या ही हो जाता है, राइट। तो फिर मतलब सपना बच्चों जो है बहुत कहीं ना कहीं आपकी डिसअपॉइंटेड है, ठीक है, तो बहुत डिसअपॉइंटेड है। चले अब ट्रेडर कहता है कि अम्मा I am giving you very good price, मैं तो बहुत अच्छा दाम दे रहा हूं, बाकी ट्रेडर्स तो आपको ये भी नहीं दे रहे, आप कहा हो तो करनूल की मार्केट चेक करके आ जाओ। सपना ने कहा कि ठीक है भैया आप गुस्सा मत होइए, मैं आप पे डाउट कैसे कर सकती हूँ, ठीक है आपने कहा तो ठीक ही होगा, बस मेरे को यही थोड़ी सी होप थी कि शायद थोड़ा इतना पैसा मिल जाए कि कुछ टाइम में अपना जो जीवन है ठीक से चला लूं, है ना, कुछ महीने बढ़िया से काट लूं।
दो सपना को पता है कि cotton will be sold at at least 1800 पर क्विंटल को, इसको पता है, इसको मार्केट प्राइस पता है कि कॉटन को कम से कम 1800 रुपए पर क्विंटल तो उसका कॉटन बिक ही जाता। एज अ रिजल्ट जो 6000 का दाम लगा रहा था ट्रेडर, एटलीस्ट 7200 का तो दाम लगना ही चाहिए था, लेकिन उसने आर्ग्यू नहीं किया क्योंकि भाई उसकी मजबूरी थी। ट्रेडर एक पावरफुल आदमी है गांव के अंदर एंड जितने भी फार्मर्स हैं उस पर डिपेंड करते हैं लोन्स के लिए, and not only for cultivation but also to meet other exigencies. यानी अगर आपका घर में कुछ बीमार पड़ जाए, कोई प्रॉब्लम आ जाए, कोई फंक्शन आ जाए, तो उसके लिए भी जितने लोन्स वगैरह का एक्सपेंसेस है वो ये ट्रेडर से लोग लेते हैं। तो इसलिए इसके साथ ये आर्ग्यू करके पंगे नहीं करना चाहती थी। Also there is times when there is no work and no income for farmers, तो बोरो करना ही, मनी को बोरो करना, लोन लेना ही एक लास्ट ऑप्शन बचता है ऐसे किसानों के लिए। तो एज अ रिजल्ट उसने सोचा कि भाई नहीं करते हैं बहस, और उसके बाद जो है नॉर्मली जो मिल गया उसी से काम चला लेते हैं, राइट। नाउ सपना की जो अर्निंग है बच्चे एज अ कॉटन फार्मर वो काफ़ी कम है, है ना, very very much less than what she might have earned as a wage labour. अगर वो वेज के पे काम करती, दिहाड़ी पे कहीं काम करती तो शायद उसको ज़्यादा पैसे मिल पाते, बट अभी जो पैसे मिल रहे हैं वो कंपैरेटिवली काफ़ी कम है, राइट। चलो तो ऐसे ही एक और कहानी आती है बच्चे क्लॉथ मार्केट ऑफ इरोड की। इरोड का जो क्लॉथ मार्केट है, इरोड एक बाई वीकली क्लॉथ मार्केट है तमिलनाडु के अंदर, मतलब दो बार लगती है वीक के अंदर, right. And it's one of the largest clothes market in the world as well, मतलब दुनिया में one of the largest cloth market है। बहुत वैरायटी का क्लॉथ यहाँ पे बेचा जाता है, बहुत वैरायटी के कपड़े यहाँ पे बेचे जाते हैं, right? Cloth that is made by weavers in the village is also brought here for sale. Around the market are offices of cloth merchants who buy this cloth. Other traders from many South Indian towns also come and purchase cloth in the market. तो भाई जो लोकल वीवर्स क्लॉथ बनाते हैं, कपड़ा बनाते हैं, वो सारा का सारा बेचा जाता है। यहाँ पे लोकल जो ट्रेडर्स हैं जो कपड़ा खरीदता है बल्क के अंदर, उनके ऑफिसेस बने हुए हैं। बाहर से भी लोग आते हैं यहाँ पे कपड़ा खरीदने के लिए। तो काफी बड़ी कपड़ा मार्केट है। जब मार्केट का डे होता है बच्चे, you will find weavers bringing cloth that has been made on order. कई बार आप ये भी देखोगे कि बहुत सारे वीवर्स ऐसे हैं जो कि ऑर्डर आपने दिया हुआ है और ऑर्डर पे बने हुए कपड़े को लेकर के आ रहे हैं बेचने के लिए यहाँ पे मर्चेंट को। So merchants they supply the cloth on order to garment manufacturer and exporters around the country. तो बहुत सिंपल है, इनको क्या चाहिए, फैब्रिक चाहिए, ठीक है। तो मर्चेंट्स ने क्या किया, लोकल वीवर से फैब्रिक बनवा लिया, फैब्रिक को उठाया और अच्छे दामों में किसको बेच दिया, फैक्ट्रीज को बेच दिया, जहां पे प्रॉपर शर्ट, ट्राउजर्स इस तरीके के कपड़े बनते हैं, है ना। बहुत सिंपल सी बात है। तो एक वो मार्केट है जहाँ पे फैब्रिक बहुत अच्छे लेवल पे सेल होता है, सस्ते लेवल, सस्ते दामों पे यहाँ से फैब्रिक खरीदा, फैब्रिक को खरीद करके किसी फैक्ट्री को बेच दिया, गारमेंट फैक्ट्री को, जो कि गारमेंट्स बनाती है। गारमेंट्स मतलब शर्ट, ट्राउजर्स, जीन्स, है ना, इस टाइप की चीजें बनाती है, तो उनका प्रॉफिट भी अच्छा खासा होता है। चलो देखते हैं बच्चे कैसे। अब मर्चेंट्स जो हैं वो वीवर्स के बीच में काम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं based upon the orders that he has received. अब मर्चेंट जो है किसी फैक्ट्री से, किसी कंपनी से ऑर्डर लेकर के आ गया कि भैया इतना कपड़ा हमको चाहिए, ठीक है।
अब क्या हो रहा है, वीवर जो है यार्न लेते हैं मर्चेंट से and they supply him the cloth. तो जो यार्न होता है, जो फाइबर होता है, ठीक है, जो धागा होता है जिससे आप कपड़ा बनाओगे, फैब्रिक बनाओगे, तो वो मर्चेंट इनको सप्लाई करता है और उसका ये क्लॉथ बना के, फैब्रिक बना के किसको देते हैं वापस, मर्चेंट्स को। For the weavers this arrangement has two advantages. पहली चीज कि वीवर्स को अपना खुद का पैसा नहीं खर्च करना पड़ता उस धागे को खरीदने के लिए, यार्न को खरीदने के लिए, ठीक है। And also the problem of selling the finished cloth is taken care of. So weavers know from the outset what cloth they should make and how much is to be woven. Very very simple, ठीक है। तो यहाँ पे एक सिंपल सिंपल सा चैनल चल रहा है, तीन लोग हैं यहाँ पे। एक गारमेंट फैक्ट्री वाला बंदा है, उसने एक मर्चेंट को ऑर्डर दिया कि मुझे इतना मीटर कपड़ा चाहिए, इतना फैब्रिक चाहिए, और वो मर्चेंट गया लोकल वीवर के पास जो कि कपड़ा बुनते हैं, ठीक है। अब मर्चेंट ने क्या किया, मर्चेंट ने जो धागा था, जो फाइबर था, वो सप्लाई कर दिया वीवर को। वीवर ने उसका फैब्रिक बना के मर्चेंट को दे दिया। वीवर को यहाँ पे दो फायदे हैं। पहली चीज, वीवर को अपने पास से मेहनत नहीं करनी पड़ी, धागा बनाने के लिए उस पर पैसे नहीं खर्च करने पड़े, और दूसरी चीज, जो वो फैब्रिक बनाएगा उसको इस बात की टेंशन नहीं लेनी कि वो कहाँ बिकेगा, क्योंकि उसका जो खरीदने वाला है वो इंसान फिक्स है, वो मर्चेंट फिक्स है, तो उसकी दोनों टेंशन यहाँ पे सॉल्व है, है ना। However, the dependence on merchants both for raw materials and market means that the merchants have a lot of power. Definite सी बात है, आप किसी भी डिपेंडेंट हो जाओगे तो बच्चे वो अपने हिसाब से आपको नचाएगा, रेस्ट्रिक्ट कर देगा। अगर आप कहीं और बेचना चाहो तो नहीं बेच सकते हो, या जो दाम आपको देगा बच्चे आपको कहीं ना कहीं उसी पे खरीदना पड़ेगा, उसी पे बेचना पड़ेगा। तो आप काफी ज्यादा रेस्ट्रिक्ट हो जाते हो मार्केट में। They give orders what for what is to be made and pay a very low price for the cloth. तो एज अ रिजल्ट वीवर्स के पास कोई खास इंपॉर्टेंट चॉइस नहीं है, है ना। So at the cloth market, the merchants sell the cloth to garment factories. In this way, market works more in favor of the merchants because merchants जो है बहुत सस्ते में खरीद रहे हैं, वीवर्स से बहुत सस्ते दामों पे खरीद रहे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं भैया इन्वेस्टमेंट तो हमारा है, एक धागा भी हम ही ला के दे रहे हैं, तुम सिर्फ सिल्क ही तो दे रहे हो हमको, क्लॉथ बना के तो दे रहे हो, तो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट हमारा है, इसलिए भाई that is we are the owners, right. Weavers invest all their savings or they borrow money at higher interest rates to buy looms. Looms क्या होते हैं बच्चे? मशीन्स होते हैं ऐसे जिसमें वीविंग की जाती है इस तरीके से, ठीक है, that's called as handlooms और लूम्स। हर एक लूम का कॉस्ट बच्चे बीस हजार रुपए, can you imagine? So a small weaver with two looms has to invest forty thousand rupees. The work on these can not be done alone. Obviously बात है कि भाई काम एक साथ अकेले तो आदमी कर नहीं सकता इन पे, तो अगर एक इंसान के पास दो मशीनें हैं ऐसे कपड़ा सिलने वाली, कपड़ा बनाने वाली, तो चालीस हजार रुपए का इस बेचारे वीवर का इन्वेस्टमेंट है, है ना। A weaver and another adult member of the family works to twelve hours a day to produce a cloth. For all this work they earn about thirty five hundred per month. Can you imagine बच्चों, इसमें रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट तो बिल्कुल बेकार है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है कि भैया वो इन्वेस्ट कर रहा है चालीस हजार रुपए दो मशीनें लाने की, अपने एक फैमिली मेंबर को भी इन्वॉल्व कर रहा है, बारह बारह घंटे काम भी कर रहा है, और मैन मिल कितना आ रहा है उसको, सिर्फ पैंतीस सौ रुपये महीना। तो बच्चे एक तो उसके ऊपर लोन चढ़ा हुआ है, क्योंकि लोन लेकर के ही वो मशीन खरीद पाएगा, इतना सारा पैसा एकदम से तो आएगा नहीं। तो बेचारा इतना काम करने के बाद इसको मिल रहा है thirty five hundred rupees per month. तो कहीं ना कहीं बच्चों ये अपने आप में बहुत ज्यादा कम प्राइस है, right.
सो ये जो अरेंजमेंट है बच्चों मर्चेंट और वीवर्स के बीच में, it is example of putting out system. Putting out system का मतलब है कि जहां पे आप किसी चीज को पर्टिकुलर ऑर्डर दे रहे हो, किसी इंसान को कुछ सप्लाई कर रहे हो और उससे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि फाइनल प्रोडक्ट बना के वो आपको दे देगा। तो इस टाइप का सिस्टम कहलाता है आपका putting out system, right. तो it is very much prevalent in the weaving industry in most parts of India. Weavers के कोऑपरेटिव को एग्जांपल देते हैं बच्चे। कोऑपरेटिव क्या होता है? एक ग्रुप है जिसमें लोग कंट्रीब्यूट करते हैं, मिलजुल करके काम करते हैं, जो भी प्रॉफिट होता है, जो भी लॉस होता है, उसको वो लोग आपस में बांट लेते हैं, right. So we have seen that weavers are paid very little, ठीक है, by this putting out system. तो वीवर्स कोऑपरेटिव एक ऐसा बहुत अच्छा वे है इस चीज को कम करने का, राइट। एक कोऑपरेटिव में जिन लोगों का कॉमन इंटरेस्ट है, सपोज करना हम सारे लोग को, अ, कपड़ा बना के बाजार में बेचना है, तो हम क्या करेंगे, सब लोग कुछ कुछ पैसा इन्वेस्ट करेंगे एक बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, फिर जो भी प्रॉफिट आएगा वो आपस में डिवाइड कर लेंगे, जो भी लॉस आएगा वो आपस में डिवाइड कर लेंगे। तो ऐसे सिस्टम को हम कहते हैं cooperative system, right. So cooperative में people with common interest come together, work for the mutual benefit. एक वीवर्स कोऑपरेटिव में वीवर्स बच्चे ग्रुप फॉर्म करते हैं एंड then एक साथ मिलकर के काम करते हैं, मिलके काम करते हैं, जो भी प्रॉफिट्स आते हैं उसको साथ में डिवाइड करते हैं या जो भी लॉस होता है वो मिल बांट करके भाई अपना बेयर करते हैं। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, they procure yarn from yarn dealer, distribute among the weavers and cooperative जो है भाई मार्केटिंग भी करता है अपने प्रोडक्ट की। तो इसके में काम काफी इजी हो जा रहा है और काफी बेहतर हो जा रहा है, क्योंकि मिल करके ये लोग पैसा लगा रहे हैं, हर एक पर्सन कुछ कुछ पैसा कंट्रीब्यूट कर रहा है और पैसा कंट्रीब्यूट करने के बाद क्या हो रहा है भाई, सिंपल सी बात है, एक यार्न डीलर के पास जा रहे हैं जो कि धागा बेच रहा है, फाइबर बेच रहा है, वहां से खरीद करके ला रहे हैं और आपस में मिलजुल के काम कर रहे हैं और मार्केटिंग भी कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट की, राइट। तो role of merchant is reduced. अब यहाँ पे क्या होता है कि भाई मर्चेंट का तो रोल रह ही नहीं गया, अब ये अपना ही क्लॉथ बना रहे हैं, अपना कपड़ा बना करके अच्छे दामों पे जाके मार्केट में बेच रहे हैं, राइट। एट टाइम्स गवर्नमेंट भी बच्चों काफी हेल्प करती है and they buys cloth from them at reasonable price. For example Tamil Nadu government एक free school uniform programme learn किया था यहाँ स्टेट में। अब इस फ्री स्कूल के लिए भाई जो हमारी <clears throat> क्लॉथ है, राइट बच्चों, तो ये प्रोक्योर किया जा रहा है लोकल वीवर्स के लिए from the power loom weavers cooperative. Similarly government जो है कई बार हैंडलूम जो हाथ से पावर्ड, एक दो तरीके के लूम्स होते हैं, दो तरीके की मशीन होती है, एक वो जो बच्चे इलेक्ट्रिक से चलती हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी चलती है, एक वो जो हाथ से चलती हैं। तो दोनों तरीके के पावर लूम्स और handlooms, right. So basically government ने एक और स्टार्ट किया था प्रोग्राम जहां पे इन्होंने हैंडलूम वीवर्स के साथ भी जो था कपड़ा खरीदा था एंड को ऑप्टेक्स करके इन्होंने स्टोर खोले जहां पे लाइक uh, जो कपड़ा लोकल लोगों से सोर्स किया गया उसको गवर्नमेंट ने बेचना स्टार्ट किया था फाइन एंड रीजनेबल प्राइस, ठीक है। तो आप अगर आप भी कभी गए होगे साउथ साइड पे तो बच्चे आपको इस तरीके का कपड़ा मार्केट जरूर दिखा होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, तो आगे बात करते हैं बच्चों, लेट्स मूव फर्दर।
तो गारमेंट एक्सपोर्ट फैक्ट्री की बात करते हैं बच्चों, ठीक है। जो इरोड के मर्चेंट है that supplies the cotton cloth produced by weavers to garment export factory near Delhi. Delhi के पास एक गारमेंट बनाने की फैक्ट्री है जहाँ से बाहर सामान बेचा जाता है। तो ये जो इरोड के मर्चेंट्स हैं ना बच्चे, ये वहाँ पे आकर के अपना सामान बेच देते हैं, ठीक। The garment exporting factory will use this to make shirts. These shirts will be exported to foreign countries. Among the foreign buyers, there are business people from US, Europe who run a chain of stores, right? तो क्या हो रहा है भाई, लोकल वीवर्स आकर के गारमेंट फैक्ट्री को बेच दे रहे हैं दिल्ली के पास। दिल्ली की वो गारमेंट फैक्ट्री बाहर यूएस और यूरोप में उस कपड़े को एक्सपोर्ट कर दे रही है। वहाँ पे बैठे हुए जो गारमेंट, अ, फैक्ट्री के जो बिजनेसमैन है बच्चों, वहाँ पे बैठे हुए जो अलग-अलग बिजनेसमैन हैं जिनकी बहुत बड़ी-बड़ी दुकानें हैं, वो उसमें जाके उसको अच्छे दामों पे सेल आउट कर रहे हैं ब्रांडिंग वाइंडिंग करने के बाद, ठीक है। तो the demand, these large stores do business strictly on their own terms. They demand lowest prices from supplier. In addition, they set high standards for quality of production and timely delivery. Any defects or delay is dealt strictly, so exporter tries the best to meet the conditions set by the powerful buyers, right? Very, very simple. अब जो बड़े-बड़े ब्रांड्स होते हैं बच्चे, आप ब्रांड्स में पैसा क्यों फेंक करके आते हो? बिकॉज आपको लगता है कि आपको एक्सेप्शनल क्वालिटी मिलेगा और ड्यूरेबल प्रोडक्ट मिलेगा, लंबे समय तक चलने वाला सामान मिलेगा, है ना। तो ऐसे ही बच्चे ये जो बायर्स हैं, इंटरनेशनल बायर्स हैं, ये बहुत ही पर्टिकुलर होते हैं आपके मेथड ऑफ प्रोडक्शन को लेकर के कि क्वालिटी बहुत फाइन होना चाहिए, ड्यूरेबल होना चाहिए और प्राइस जो है काफी कम होना चाहिए। यानी अगर मैं इनको कुछ सामान बेच रहा हूं तो मैं कम दामों पे अच्छे प्राइजेस में, कम दामों के अंदर जो है इनको सारा सामान बेच दूं और अच्छी क्वालिटी का बेच दूं। और अगर ऐसा नहीं होता है तो भाई ये लोग कई बार लीगल लीगल एक्शन भी ले लेते हैं for wrong kind of quality produced, ठीक है। तो इसलिए एक्सपोर्टर हमेशा ट्राई करता है कि इनकी कंडीशंस को मीट किया जाए। बच्चे आप मानोगे नहीं, जो शूज होते हैं ना, जब शूज एक्सपोर्ट होते हैं, कई बार बाहर से बन के बहुत जगह शूज आते हैं, शूज के थ्रेडिंग में भी अगर एक थ्रेडिंग इधर से उधर हो गया ना तो शूज को रिजेक्ट कर दिया जाता है। कैन यू इमेजिन, सब कुछ परफेक्ट है शूज में, बट वो जो थ्रेडिंग का पैटर्न है अगर वो इधर से इधर भी हो गया ना, शूज रिजेक्टेड है, वो लेते ही नहीं है। मतलब जो आउटसाइड एक्सपोर्टर्स है वो नहीं बेचते वहाँ की मार्केट्स में। That is the quality maintained, right. Faced with such pressure from buyers, the garment exporting factories in turn try to cut cost. They get the maximum work out of the workers at the lowest possible wages. So this way they can maximize the profit. अब क्या हो रहा है यहाँ पे, जो आपकी एक्सपोर्ट कंपनी है वो क्या करती है, ट्राई करती है कि वर्कर्स को कम से कम दामों पे काम करवाया जाए, और क्योंकि उनको अगर ज़्यादा सैलरी पे करेंगे तो भाई इनका नुकसान काफ़ी हो जाएगा, क्योंकि प्रेशर इनके ऊपर बायर से, बायर को आप महँगे में बेचोगे तो खरीदेगा नहीं, तो बायर को सस्ता माल भी चाहिए, अच्छा सामान भी चाहिए। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, वर्कर्स को थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा, थोड़ा कम रिड्यूस उनके वेजेस में, उनकी दिहाड़ी में रिडक्शन करना पड़ेगा, तब जाकर के भाई ये बायर जो अपने एक्सपोर्टर हैं कोई प्रॉफिट कमा पाएँगे, राइट।
जैसे एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है इम्पेक्स गारमेंट फैक्ट्री का, तो इसमें करीब सत्तर वर्कर्स हैं, मैक्सिमम विमेन है। Mostly of these workers are employed on temporary basis, permanent job नहीं है, टेम्परेरी जॉब है, ठीक है। This means that whenever the employer feels, obviously बात है वो कभी बोल देगा वर्कर को भैया कल से काम पे मत आना, आज तक के तुम्हारा कंट्रीब्यूशन बहुत अच्छी बात है, चलो तुम्हारा हिसाब कर देते हैं, इतने दिन का कितना पैसा बना, लो और निकलो। आप उस पर कोई लीगल एक्शन नहीं ले सकते क्योंकि उसने पहले ही आपसे कॉन्ट्रैक्ट साइन कराया हुआ है कि टेम्परेरी बेसिस पे मैं आपको हायर कर रहा हूँ, ठीक है। Workers wages are fixed according to the skills. Highest paid among the workers are tailor, जिनको करीब तीन हजार रुपए पर महीना मिलता है, क्योंकि वही टेलर तो फाइनली आपका गारमेंट प्रोड्यूस करेंगे। विमेन को हेल्पर्स के लिए, थ्रेडिंग के लिए, बटन करने के लिए, आयरन के लिए, पैकेजिंग के लिए, इन सब कामों में लगाया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि इसको कितना मिलता है। टेलर को तीन हजार रुपये महीना, आयरन करने वालों को डेढ़ रुपये पर पीस, तो जितना पीस उन्होंने आयरन कर लिया उतने पैसे उनके बन जाएंगे, है ना। और चेकिंग करने वाले को, क्वालिटी चेकर को दो हजार रुपये, थ्रेडिंग और कटन करने वाले को या बटन्स वगैरह लगाने वाले को पंद्रह सौ रुपये पर महीना, राइट। तो इस तरीके से बच्चे पर मंथ की जो पेमेंट है वो वर्कर्स को यहाँ पे दी जाती है इम्पेक्स गारमेंट फैक्ट्री के अंदर, राइट। तो बच्चों कहीं ना कहीं आप ये देख सकते हैं कि भाई जो हमारे वर्कर्स हैं वो अंडर पेड हैं इस सेक्टर के अंदर भी। दिखने में आपको लगता है कि बारह घंटे चौदह घंटा काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी एक वर्कर के जो एफर्ट्स हैं वो कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज नहीं होते। जब आपको एक दो हज़ार रुपये की shirt पड़ती है ना बच्चे, उसकी एक्चुअल प्रोडक्शन कॉस्ट जो होती है ना वो सिर्फ पाँच छः सौ रुपये के आसपास ही होती है। हालांकि उसमें ब्रांडिंग वैंडिंग करने के बाद, प्रॉफिट्स ऐड करने के बाद, ह्यूज प्रॉफिट्स ऐड करने के बाद वो दो हज़ार रुपये की Shirt बनती है, राइट। तो या ढाई हज़ार रुपये की Shirt बनती है। तो दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये की Shirt का जो प्रोडक्शन कॉस्ट है बहुत कम है, चार पाँच सौ रुपये छः सौ रुपये के आसपास है मैक्सिमम, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं। बट उसमें जो प्रॉफिट्स एडेड है वो बहुत ह्यूज है, राइट। और मजे की बात तो ये है कि जो सो कॉल्ड इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं, मल्टीपल कॉटन इंडिया से एक्सपोर्ट होता है, ठीक है, भारत से का ही कॉटन उड़ा के लेके जाते हैं और हमको ही वापस ढाई हज़ार रुपये की Shirt बना के भेजते हैं और हम बड़े मजे से उसको खरीदते हैं, राइट। तो बच्चे ये अपने आप में कहीं ना कहीं एक खतरनाक चीज़ है। अब जैसे यूनाइटेड स्टेट्स की बात कर लें तो बहुत सारी शर्ट्स लगी हुई हैं बड़े बड़े स्टोर्स के अंदर वहाँ पे सेलिंग के लिए, right. And they are price at twenty six dollars, रफली रफली मान लीजिए अट्ठारह सौ रुपये। अब आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं एट्टी रुपीज़ से, because dollar का रेट फ्लक्चुएट कर रहा है, तो ट्वेंटी सिक्स इंटू एट्टी करके निकाल लो तो शायद ये इससे भी ज़्यादा अमाउंट आ सकता है। इसका परचेज है थ्री हंड्रेड का, ठीक। अब इसका कॉस्ट ब्रेकअप करें तो तीन सौ रुपये का कपड़ा खरीदा है, दो सौ रुपये स्टोरेज में गए, फाइव हंड्रेड, फोर हंड्रेड एडवर्टाइजिंग में नाइन हंड्रेड और नाइन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट। तब इस Shirt की कॉस्ट आई अट्ठारह सौ रुपये। कैन यू इमेजिन बच्चों, इसलिए आपको अट्ठारह सौ रुपये की Shirt पड़ रही है।
परचेज की है भाई, यहाँ पे सिंपल सी बात है, परचेज की है, जो इसका एक्सपोर्टर ने जो परचेज किया है ना, जो बिजनेसमैन है जिसमें यहाँ पे बेच रहा है, जो यहाँ पे उसने एक्सपोर्ट तो तीन सौ रुपये में किया है, तीन सौ रुपये में Shirt खरीदी है। कैन यू इमेजिन, तीन सौ रुपये में Shirt खरीदी, दो सौ रुपये उसको स्टोर करने के, मेंटेन करने के, चार सौ रुपये उसके एडवर्टाइजिंग पे खर्च किए हैं और नौ सौ रुपये का प्रॉफिट है। इसके बाद भी नाइन हंड्रेड ही हो रहे थे भाई, अट्ठारह सौ रुपये जो आप उसको पे कर रहे हो ना, नौ सौ रुपये का तो उसका खुद का प्रॉफिट है। Can you imagine the kind of profit they have. तो इस तरीके से बच्चों आपको चीज़ें इतनी ज़्यादा महंगी मिलती हैं भाई, ठीक है। That is why it is so costly, so so costly, right. चलो तो फिलहाल जब बात करते हैं बच्चे हम लोग इक्वालिटी की, मार्केट और इक्वालिटी की, तो सबसे ज़्यादा मजे किसको आते हैं भाई? मजे आते हैं जनरली बेचने वाले इंसान को, क्योंकि वो खासकर उस इंसान को जिसने बहुत बल्क में सामान खरीदा है, डायरेक्टली मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री से खरीदा है, क्योंकि वो काफ़ी सस्ते में सामान खरीद रहा है और बेच काफ़ी महंगे में रहा है, तो उसका जो प्रॉफिट है वो काफ़ी ठीक ठाक है, right. Foreign business person they made huge profits in the market compared to this. जो गवर्नमेंट एक्सपोर्टर है उसको तो बहुत ही कम प्रॉफिट हुआ है, राइट। सो हमारा मेन बिजनेस पर्सन है, जो वहाँ के स्टोर्स हैं, जो फॉरेन बिजनेस स्टोर्स हैं, वो जो सामान खरीद के ले जा रहे हैं ना यहाँ से लोकल डीलर्स से, उनको सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है, क्योंकि ब्रांडिंग वगैरह करके वो टू एक्स प्रॉफिट यानी टू टाइम्स ज़्यादा का बेच रहे हैं। तो that is how the things deal. On the other hand जो वर्कर्स की अर्निंग है बच्चे वो काफ़ी ज़्यादा कम है, right, very much very very small. तो आप देख सकते हो कि भाई तीन हज़ार रुपये महीने में आजकल कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, सामान का दाम इतना ज़्यादा हाई है, आपको बेचारा तीन हज़ार रुपये के आप पाँच सौ रुपये आप, आप चेंज कराओगे, पाँच सौ रुपये खत्म हो जाते हैं सेकंड्स के अंदर, बिकॉज कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है वो काफ़ी हाई हो चुका है, सामान का दाम बहुत हाई हो चुका है, right. So these are the things that are always a problem. Compare to the weavers, merchants and traders, they earn more, but it is still much less than the exporter, right. So everyone in this chain they did not get equal profit in the market. Usually जो rich and powerful people हैं वो ज़्यादा अर्न करते हैं, एंड जिनके पास ज़्यादा मनी है, जो ओन करते हैं इन चीज़ों को, बच्चे फैक्ट्रीज को ओन करते हैं, वो कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रॉफिट में रहते हैं। जो बेचारा काम करने वाला आदमी है वो हमेशा लॉस में रहता है। तो कुल मिला के power power everywhere but not inequality anywhere, that's how it is, ठीक है। तो सब जगह भाई पावर तो है, सब जगह शक्ति है, जिसके पास शक्ति है भाई वही खतरनाक इंसान है, लेकिन इक्वालिटी नहीं है लोगों के पास यार। मार्केट के अंदर इक्वालिटी, मार्केट के अंदर समानता बिल्कुल भी नहीं है, and that is what makes it very very difficult. तो भाई एक shirt in the market ने मुझे यही बताया कि आ, क्या बताया, चलो Shirt को वापस ले आता। तो ये shirt in the market, तो ये Shirt जो है बच्चे ये भी कुछ इसी अट्ठारह सौ वाले Shirt के एग्जाम्पल में बैठती है कि मैंने इस Shirt का परचेज शायद चार पाँच सौ रुपये का ही रहा होगा, इस पर एडवर्टाइजिंग लगी, स्टोरेज चार्जेस लगे और प्लस हमारे बेचने वाले इंसान का प्रॉफिट लगा, जिसके चलते मैंने इतने सारे मेरे को इसके लिए पैसे पे करने पड़े होंगे, है ना। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल बच्चा आपको बताता है कि जो प्रोडक्शन कॉस्ट होता है वो कितना कम होता है किसी चीज का, और उसके बाद भाई प्रोडक्शन कॉस्ट के बाद ये इतनी कम चीज होती है, और लेकिन हम इतने सारा पे एक्स्ट्रा करते हैं बिकॉज एडवर्टाइजिंग ऐड होता है, उसमें स्टोरेज ऐड होती है, उसमें प्रॉफिट ऐड होता है सेलर का। ये सारी चीजों के बाद जो है भाई हमको जाकर के इतनी महँगी प्रोडक्ट्स मिलते हैं, राइट। तो that was a beautiful story of a shirt in the market. मैं मिलूँगा आपसे बच्चे अगले, अगले मजेदार वाली कहानी में। फिलहाल मैं जा रहा हूं, शर्ट को पहन के देखता हूं मजा नहीं लाइफ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके लिए एक सवाल है, आपको मान के एक शर्ट डिजाइन करना है इस बार, ठीक है। मैं हर बार कुछ डिजाइन करवाता हूँ। एक बार आपको एक शर्ट डिजाइन करना है, उस शर्ट में अपने प्रॉफिट को भी ध्यान में रखना है, एडवर्टाइजिंग को भी ध्यान में रखना है, और स्टोरेज को भी ध्यान में रखना है, और कितने का खरीदोगे आप मैन्युफैक्चरर से वो भी ध्यान में रखना है। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको उस शर्ट का प्राइस डिसाइड करना है, ठीक है। और फाइनली मुझे बताना है कि कितने आउट चीज़ों में तुम उस शर्ट को सेल आउट करोगे। अब देखने वाली ये बात है कि कौन ऐसे रेट्स पे सेल करता है शर्ट को जिसमें उसका भी नुकसान ना हो और सामने वाला आसानी से आराम से शर्ट खरीद भी ले। तो देखता हूं भाई किसकी शर्ट आने वाली है, एकदम ओपी लेवल आउट। चलो तो इस शर्ट के साथ और इस शर्ट के साथ मैं लेता हूं आपसे विदा। तो मिलते हैं आपसे बच्चों अगली प्यारी सी कहानी में, तब तक के लिए bye bye and stay tuned with PW। तो आओ भाई शर्ट, आओ मजा नहीं लाइफ करें।